तो आज हम क्या देखते हैं, Climatic Classification of The World. Wladimir Koeppen के अनुसार कई जो भूगोलवेत्ता हैं उसने विश्व को जलवायु प्रदेशों में बांटने की कोशिश की, जिसमें थॉर्नवेट और ट्रिवार्था और वाल्दिमीर कोपेन। इन्होंने सर्वप्रथम 1918 में अपना ये क्लासिफिकेशन दिया था। उसके बाद 1953 में संयुक्त रूप से कोपेन और गिगरपाल दोनों ने इसको, अ, संयुक्त रूप से प्रस्तुत किया 1953 में। तीन चीज़ों को इसने मुख्यतः लिया है, एक आपकी प्रेसिपिटेशन और टेम्परेचर, और तीसरा लिया इसने नेचुरल वेजिटेशन यानी प्राकृतिक वनस्पति। एक तरह से देखा जाए तो इसका क्वांटिटेटिव ही है ये, क्योंकि इसने जो मंथली और, अ, एनुअल जो टेम्परेचर हैं उनका एवरेज और जो प्रेसिपिटेशन है किसी एरिया की यानी वर्षा यानी आर्द्रता, उसके भी एवरेज लिए हैं, और साथ में उस एरिया की, अ, प्राकृतिक जो वनस्पति है उसको देखा है। इन्होंने बोला था कि natural vegetation of a particular area is the best indicator और expression of the total picture of climate of the concerned region. यानी जो प्राकृतिक वनस्पति है किसी एरिया की, जो पेड़ पौधे हैं, वो उस इलाके की जो जलवायु है उसको परिलक्षित करते हैं। है भी, जहाँ पे सूखा पड़ेगा, रेनफॉल कम होएगी, जैसे अपने राजस्थान वगैरह में आप देखेंगे रेगिस्तान मिलेगा, कोई छोटी मोटी झाड़ी झूड़ी वगैरह ये मिलेंगे। इसके अलावा जहाँ पे बारिश भी ज़्यादा होगी और जहाँ पे, अ, टेम्परेचर भी आपका साल भर ज़्यादा रहेगा, तो वहाँ पे एवरग्रीन फॉरेस्ट आपको मिलेंगे। ठीक है, तो अब इसमें इसने कुछ शब्दों का प्रयोग, इसने कैपिटल लेटर्स और स्मॉल लेटर्स का प्रयोग किया है। अ, अपने क्लासिफिकेशन में। फर्स्ट ऑर्डर में इसने कुछ कैपिटल लेटर्स प्रयोग किए हैं जो तापीय आधार पे है, यानी थर्मल बेस्ड है। दूसरा जो ऑर्डर है इसका, उसमें इसने इन्होंने रेनफॉल को लिया है, यानी प्रेसिपिटेशन को। और जो तीस थर्ड ऑर्डर जो जो इनके कॉम्बिनेशन बनाए हैं वो नेचुरल वेजिटेशन के। तो पांच जो मेन क्लाइमेटिक डिवीजन किए इन्होंने, तो उसमें A B C D E और एफ। ए से यहाँ है मतलब ट्रॉपिकल क्लाइमेट, ट्रॉपिकल मतलब उष्ण कटिबंधीय आर्द्र, उष्ण उष्ण कटिबंधीय आर्द्र जलवायु, किससे डिनोट किया इन्होंने? ए से। और बी यहाँ पे लिया है इन्होंने ड्राई क्लाइमेट, बी कैसा लिया है? Dry climate. और सी लिया है इन्होंने टेम्परेट मिड लेटीट्यूड्स में ये वार्म क्लाइमेट होता है, न बहुत ज़्यादा सर्दी न बहुत ज़्यादा। और ई डी लिया है इन्होंने स्नो क्लाइमेट या माउंटेन और फॉरेस्ट क्लाइमेट इन्होंने इसका नाम दिया। यहाँ पे ठंडी ज़्यादा होती है, गर्मी यहाँ पे यानी जो गर्म ऋतु है वो छोटी होती है, ठीक है। इसके बाद इन्होंने ई लिया आइस क्लाइमेट या पोलर क्लाइमेट, यानी जो ध्रुवीय जलवायु, सारा साल तकरीबन ग्रीष्म ऋतु वहाँ पे होती ही नहीं, ठीक है, सारा साल वो जो है ठंडी रहती है, ठीक है। तो ये तो थे इसके थर्मल आधार पे। इसमें एक तो रेनफॉल के आधार पे है जो बी वाला क्लाइमेट है, और बाकी तापीय आधार पे है, यानी भूमध्य रेखा से जैसे जैसे हम ध्रुवों की ओर जाएंगे तो वो जो है तापमान कम होता जाता है। जैसे बोलेगा ऐसे ले सकते हैं इक्वेटर के पास मेगा थर्मल, और फिर मिड लेटीट्यूड्स में जाएंगे तो हम करेंगे मेसा थर्मल, और फिर नेक्स्ट टुंड्रा टाइप और माइक्रो थर्मल, और जो पोलर है जो ध्रुवीय है उसको क्रिस्टोथर्मल नाम दे सकते हैं। हाँ, इसमें ट्रॉपिकल के साथ ही ये ट्रॉपिक्स में भी मिलेगा और आपका मिड लैटिट्यूड में भी मिलता है। हाँ, तापमान वहाँ पे कम होएगा, जो ड्राई क्लाइमेट है, जो ड्राई क्लाइमेट है इसमें एक ये भी है। ये इसने वर्षण के आधार पर लिया है। साल भर यहाँ पे जो वर्षण है वो कम होता है, विभव जो वाष्पीकरण है वो ज़्यादा होता है। ठीक है, फिर इसने कुछ स्मॉल लेटर्स का भी प्रयोग किया है, जैसे small A B C D, ये टेम्परेचर, सिवियरिटी ऑफ टेम्परेचर दिखाते हैं ये, यानी तापमान ये इधर से इधर बढ़ेगा, यानी ए यहाँ पे मतलब थोड़ा तापमान ज़्यादा रहेगा, बी में इससे कम रहेगा, सी में इससे और डी में इससे कम रहेगा। यानी तापक्रम जो तापमान है उसकी आपकी आ, कमी या वो ज़्यादा है वो इससे दिखाएंगे। फिर एक स्मॉल एफ का प्रयोग किया इन्होंने, small F full year rain, more और लेस सारा साल तकरीबन बारिश होती रहती है, कभी थोड़ा कम हो सकती है, कभी थोड़ा ज़्यादा हो सकती है। ऐप याद करने के लिए आप कर सकते हैं कि एफ से full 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 year rain, S summer dry, यानी जो ग्रीष्म का मौसम है वो आपका ड्राई, यानी ग्रीष्म के मौसम में बारिश नो रेन। ठीक है, इसको भी याद करने के लिए एस से समर, समर ड्राई। फिर स्मॉल डब्लू, डब्लू से विंटर, विंटर ड्राई, यानी जो शीत ऋतु वाला मौसम है वो सूखा है, वहाँ पे बारिश नहीं होती। आप देख सकते हैं अपने यहाँ पे तकरीबन विंटर ड्राई रहता है, थोड़ा कोरोमंडल तट पे लौटती हुई मानसून से होता है, और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से थोड़ा सा ये नदर्न जो प्लेन है इसमें बीस तीस पचास एम एम बारिश हो जाती है। अदरवाइज मोस्टली वो जो है शीत ऋतु वो जो है कोई विशेष बारिश यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट इन्होंने एम मानसून से संबंधित और जी का भी प्रयोग किया है, ये इंडिया से कंसर्न है ओनली। गंगटिक यानी जो गंगा के मैदान में जो क्लाइमेट मिलता है। उसके अलावा इसने एक एच अलग से लिखा है मैंने, एच इसने प्रयोग किया है लो लैटिट्यूड, किसके लिए? लो लैटिट्यूड। और ये प्रयोग होगा आपकी जो बी टाइप ऑफ क्लाइमेट है, यानी जो डेजर्ट और जो सेमी डेजर्ट मिलेंगे उसके से लो लैटिट्यूड यानी ट्रॉपिकल जो एरिया होगा भूमध्य रेखा के आसपास, उसके लिए प्रयोग होएगा एच। और जो मरुस्थल कोल्ड डेजर्ट वगैरह जो इंटीरियर पार्ट्स में मिड लैटिट्यूड में मिलेंगे वहाँ पे शब्द के का प्रयोग होएगा। किसका प्रयोग होएगा?
के शब्द का। इसके अलावा इसने कैपिटल डब्ल्यू का भी प्रयोग किया है, स्मॉल डब्ल्यू का भी प्रयोग किया है, स्मॉल डब्ल्यू विंटर ड्राई, और जो कैपिटल है डब्ल्यू वो है डेजर्ट के लिए है, यानी जो फुल डेजर्ट की जो कंडीशंस होती हैं वो यहाँ पे, जैसे अपना थार का रेगिस्तान है, आपका सहारा मरुस्थल है, आपका कालाहारी मरुस्थल है, वहाँ पे ये प्रयोग होएगा। उसके बाद एस, जो डेजर्ट होता है उसके जो एडजेसेंट एरिया होता है, जो संक्रमण का होता है जो एरिया, वो सेमी डेजर्ट होता है, ठीक है। तो उसके लिए इसने किया एस, एस से आप याद रख सकते हैं, यानी स्टेपी टाइप ऑफ क्लाइमेट, यहाँ पे आप इसका कर सकते हैं। अब इनको भी इसने आगे फिर मिक्सिंग करके, इनका मिलान करके, इनको सभी को ए में भी कई तरह के क्लाइमेट हैं, ठीक है। अभी हम देखेंगे जैसे ए डब्ल्यू है, ऐसे कर करके आप फिर एरिया भी आप मैप में इसको आप मार्क कर लेना कि ये क्लाइमेट कहाँ मिल जाता है। जैसे इसी के कई डिवीजन आएंगे, A F, A W, A S. समझाने के लिए ए से आप लेंगे क्या है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट यानी उष्णकटिबंधीय है। एफ फुल ईयर रेन, ये जैसे आपका कांगो और जो जायरे बेसिन है दक्षिणी अमेरिका और आपका अफ्रीका में, वहाँ पे सारा साल बारिश होती है। शीत ऋतु की कल्पना करना वहाँ पे मीनिंगलेस है, कोई मायने नहीं, क्योंकि सूर्य ओवरहेड रहता है वर्ष भर, किरणें सीधी पड़ती हैं, तो साल भर ऊंचे तापमान रहते हैं और साल भर वहाँ पे बारिश होती है। बारिश कौन सी होती है? कन्वेक्शनल रेनफॉल, संवहनीय वर्षा। तो ए एफ यानी उष्णकटिबंधीय अति आर्द्र जलवायु। ए डब्ल्यू ये भी उष्णकटिबंधीय यानी विंटर ड्राई, विंटर का जो मौसम है ये आपका ड्राई रहता है। और ए एस वैसे उष्णकटिबंध में ये रेयरली मिलती है, समर ड्राई होती नहीं है। फिर भी ये जैसे हमने देखा था क्लाइमेटिक जब जोन अपने इंडिया के बनाए थे, तो यहाँ पे ए एस टाइप यानी कोरोमंडल जो तट है आपका, तमिलनाडु और जो आंध्रा वाला तट है, यहाँ पे समर ड्राई रहता है। क्यों? क्यों ड्राई रहता है? जो दक्षिण पश्चिम मानसून है उसके तो ये समानांतर है, यानी पवन इसके साथ से निकल जाती है, ऊपर नहीं उठ पाती, संघनित नहीं हो पाती, बादल नहीं बन पाते, बारिश नहीं हो पाती, ठीक है, सीधे निकल जाती, जैसे अरावली के साथ से निकल जाती है, क्योंकि ये भी पैरेलल खड़ा है, ठीक है ना। और जो ये, ये मानसून इधर से अरबियन सागर की जो इधर से आती है, ये इसके वृष्टि छाया क्षेत्र में है, इसके रेन शेडो एरिया में है, यानी जो इसका पश्चिमी भाग है, पश्चिमी घाट का, यहाँ इसे टकरा के ऊपर उठती है, ठंडी होती है, बादल बारिश खूब बारिश करती है, 300 सेंटीमीटर तक बारिश, लेकिन फिर वो नीचे उतरती है तो गर्म होती है, गर्म होती है तो आर्द्रता धारण करने की क्षमता बढ़ जाती है, उसकी कैपेसिटी बढ़ जाती है, और फिर वो संघनन नहीं हो पाता और इधर बारिश नहीं कर पाती। तो इस टाइप के कुछ जो क्लाइमेट, वैसे रेयरली फाउंड क्लाइमेट है कि इक्वेटोरियल रीजन में, अ, समर ड्राई, अ, बहुत कम। तो अब इसका देख लेते हैं आपका ए के इसने जो किए हैं ए एफ, ए एम और ए डब्ल्यू। ए एफ में कोई शुष्क ऋतु नहीं, यानी फुल ईयर रेन, और ए एम मानसून लघु शुष्क ऋतु, और ए डब्ल्यू जाड़े की शुष्क ऋतु, ठीक है, और ए एस यानी समर ड्राई जो रेयरली फाउंड है। ए एम भी है इसमें, इसका एक क्लासिफिकेशन क्या है, ए एम यानी उष्णकटिबंधीय मानसूनी, इसमें भी जो है शीत ऋतु वो जो है शुष्क रहती है। इसके बाद है आपकी जलवायु बी क्लाइमेट। बी के भी इसने आगे फिर सब डिवीजन किए हैं।
कौन सा क्लाइमेट है? ड्राई क्लाइमेट, शुष्क जलवायु, जहाँ पे क्या मिलते हैं? रेगिस्तान। आप कर्क और मकर रेखाओं के आसपास देखेंगे तो महाद्वीपों के पश्चिम की तरफ मरुस्थल पाए जाते हैं। उसके कारण हैं, फिर वो बाद में डिस्कस करेंगे। तो उस जलवायु को किससे किया इसने, यानी बी क्या है? ड्राई क्लाइमेट, डब्लू बड़े वाला डेजर्ट, और एच क्या है? लो लैटिट्यूड। लो लैटिट्यूड यानी इक्वेटोरियल रीजन में, यानी ट्रॉपिकल रीजन में। तो ये जो यहाँ पे जो मरुस्थल मिलेंगे, आपका जो थार का डेजर्ट है, आ, आपका कालाहारी डेजर्ट है, कर्क और मकर रेखाओं के वेस्टर्न में ये मरुस्थल मिलते हैं। कालाहारी है, सहारा मरुस्थल है, थार का डेजर्ट है, अटाकामा का डेजर्ट है दक्षिणी अमेरिका में, ठीक है। तो ये जो डेजर्ट हैं आपके, उसमें B dry, W desert, H, ये आपको अगर याद कर लेंगे तो एच किसके लिए है? लो लैटिट्यूड के लिए, यानी निम्न अक्षांशों की, यानी ट्रॉपिकल रीजन में जो डेजर्ट पाए जाते हैं। उसके बाद B S H, B dry, S steppe type यानी सेमी डेजर्ट। सेमी डेजर्ट मतलब अर्ध मरुस्थल है। जैसे अगर अपने यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो अरावली के वेस्ट वाला पार्ट है पाकिस्तान की तरफ, वो कंप्लीट डेजर्ट, फुल डेजर्ट, वहाँ पे जो मरुस्थलीय जो कंडीशंस हैं वो प्रिवेल हैं। और अरावली के अगर पूर्व में देखेंगे थोड़ा दक्षिण हरियाणा और जो पूर्वी राजस्थान है, तो वहाँ पे सेमी डेजर्ट यानी अर्ध मरुस्थल मिलता है। थोड़ी बहुत बारिश यहाँ पे हो जाती है, यहाँ पे बिल्कुल ही कम बारिश होती है, बारह सेंटीमीटर से भी कम, और यहाँ पे थोड़ा सा बीस चालीस सेंटीमीटर के करीब बारिश हो जाती है। तो कुछ थोड़े बहुत पेड़ पौधे भी यहाँ पे होते हैं। तो क्या हो गया आपका B W H, B S H, आपका स्टेपी टाइप या सेमी डेजर्ट, और बी डब्ल्यू एच आपका डेजर्ट, ठीक है। वर्ष भर ऊंचे तापमान, यहाँ पे बारिश की बहुत कमी, आपकी वर्षा से आपका विभव जो वाष्पीकरण है, इवेपोरेशन यहाँ पे एक्सीड करता है, ठीक है, तो वर्ष भर यहाँ पे आर्द्रता की कमी रहती है, नमी की जो है कमी रहती है। दूसरा इसका फिर नेक्स्ट इसने जो डिवीजन किए हैं बी डब्ल्यू के बी एस के, यानी मरुस्थल सिर्फ कर्क और मकर रेखाओं के पास नहीं, मिड लैटिट्यूड्स में भी है। जैसे तारिम बेसिन है, गोबी का मरुस्थल है, ठीक है। अपने यहाँ पे भी देखेंगे तो हिमालयन जो रेंज है, इसका जो उत्तर की साइड में जो आपका कराकोरम रेंज का ही एक्सटेंशन जो लद्दाख का एरिया है वो कोल्ड डेजर्ट है। क्या है इस वाले मरुस्थल में और इन वाले मरुस्थल में सिर्फ किसका अंतर रहेगा, तापमान का अंतर रहेगा, क्योंकि वहाँ पे तापमान टेम्परेचर लो रहेगा, लेकिन कंडीशंस वो जो है वहाँ पे भी मरुस्थलीय हैं। तो इसमें क्या किया इसने बी डब्ल्यू के यानी बी ड्राई डब्ल्यू डेजर्ट, के मतलब मिड लैटिट्यूड यानी मध्य अक्षांशों में जो मरुस्थल मिलते हैं उसके लिए इसका प्रयोग किया है। यहाँ पे भी जो है आर्द्रता की कमी, ड्राई कंडीशंस प्रिवेल करती हैं यहाँ पे भी वर्ष भर, यानी कंप्लीट डेजर्ट है B W K in mid latitude. Next B S K, B dry, S steppe या सेमी एरिड या सेमी डेजर्ट, ठीक है, और के मिड लैटिट्यूड। तो इसके ये सब डिवीजन हुए। इन शब्दों को एक बार आप कर लेंगे, वैसे थोड़ा सा मुश्किल लगता है ये, लेकिन एक बार ये पता लग गया कि विंटर ड्राई है या फुल ईयर रेन है या जो भी है, तो फिर इसके कॉम्बिनेशन बना के और आप अपने मैप पे इसको मार्क कर लेंगे तो याद हो जाएगा। और इसी को संसार में सबसे ज़्यादा विख्यात जो क्लासिफिकेशन है वो आज तक कोपेन का ही है, व्लादिमीर कोपेन, जो संयुक्त प्रयास उन्नीस सौ तिरपन में दिया था। भारत का भी डिवीज़न इसने किया है, भारत के भी ये कुछ शब्द जैसे गंगटिक और मानसून ये हमारे रिलेशन में किया था। थोड़ा रुकेंगे। नेक्स्ट आपकी सी जलवायु, सी के भी इसने तीन डिवीजन किए हैं, C F A, C S A and C F B. C F A इसको ध्यान देना, किसको?
C S
C S A, C F A, C temperate mid latitude, temperate mid latitude, F full year rain, A तापमान ठीक ठाक है, बहुत कम नहीं है, मतलब ए है तो ठीक है, बी है थोड़ा कम है, सी समाल में आएगा तो थोड़ा और कम हो जाएगा।
F Fullerene
ये जलवायु मिलती है आपका full year and mid latitude में, आपका जो पूर्वी नहीं, आपका जो पश्चिमी यूरोप है, पश्चिमी यूरोप का जो कोस्टल एरिया है वहाँ पे नब्बे सौ सेंटीमीटर तकरीबन साल भर बारिश होती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका C S A, C S A आप देखेंगे भूमध्य सागर, भूमध्य सागरीय जलवायु है ये, mid latitude S summer dry. आप ध्यान देंगे कि समर ड्राई 90% कहीं होती नहीं है, समर में ही बारिश होती है ज़्यादातर हिस्सों में। लेकिन ये जो भूमध्य सागरीय जलवायु है इसमें समर ड्राई है और विंटर वो जो है वेट है, यानी विंटर रेनफॉल होता है। सी एफ बी ये है चीन, यानी सी का वही middle latitude, A F full, यानी जो पूर्वी चीन है उसमें भी सारा साल जो है बारिश थोड़ी बहुत होती रहती है, ठीक है। और टेम्परेचर की कंडीशन यहाँ से थोड़ी सी वहाँ पे कम है, ठीक है, थोड़ा कम मिलेगा। ये मैं क्यों कह रहा था, ये बार बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। सी एस आपके हरियाणा वाले भी और आपके सेंटर के भी जो एग्जाम होते हैं, बहुत महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जलवायु है ये, ठीक है। ये मिलती है आपके भूमध्य सागर के सराउंडिंग में जो है, जैसे आपका इटली है, स्पेन है, फ्रांस है, आपका वेस्टर्न जो एशिया के भी कुछ देश हैं, या नदर्न थोड़ा पार्ट वो जो है अफ्रीका का है, ऊपर वाला कोस्टल एरिया में। इस जलवायु में सर्दियों में बारिश होती है और यहाँ पे सीट्रस फ्रूट होते हैं और सब्जियाँ वगैरह खूब होती हैं। यहाँ से सप्लाई अमेरिका तक जाती है। और ये भी पूछा जाता है इस टाइप की जलवायु कहाँ कहाँ मिलती है, तो ये जलवायु दक्षिणी अमेरिका में भी मिलती है, मध्य चिली के आसपास। उसके अलावा आपको नॉर्थ अमेरिका में भी जो कैलिफोर्निया का जो पेनिनसुला है उसके आसपास मिलती है। और साउथ वेस्ट आपका जो ऑस्ट्रेलिया है वहाँ पे भी मिलती है, और अफ्रीका में भी जो साउथ वेस्ट जो अफ्रीका है उसके आसपास, ऑस्ट्रेलिया में पर्थ के आसपास, ठीक है, तो ये जलवायु मिलती है। तो ये आपकी सी हो गई। डी है आपकी, इसमें भी दो हैं, डी एफ कोई शुष्क ऋतु नहीं, और डी डब्ल्यू यानी विंटर ड्राई, कोई शुष्क ऋतु नहीं, भीषण जाड़ा डी एफ में। डी डब्ल्यू में जाड़ा शुष्क तथा अत्यंत भीषण, बहुत ज़्यादा रहता है ये। ये टुंड्रा टाइप जलवायु हम इसको टुंड्रा के नज़दीक, इसको मिड लैटिट्यूड से थोड़ा ऊपर मिलती है। इसके बाद आपकी है ई क्लाइमेट यानी बिल्कुल आइस, शीत जलवायु। इसमें दो हैं, टुंड्रा और ध्रुवीय हिमटोपी, E F and E T. E T यानी टुंड्रा और ई एफ ध्रुवीय हिमटोपी। ई टी में है सही अर्थों में कोई ग्रीष्म ऋतु नहीं, और E F permanent ice top रहती है, सदैव हिमाच्छादित हिम, ठीक है। एक एच का भी इन्होंने प्रयोग किया था, एच ये एफ मैंने गलत लिखा है यहाँ पे, हाईलैंड के लिए किसका सब प्रयोग किया था इसने, एच का। किसका किया था, एच। आप देखेंगे कि अगर इसका एक दिन फिर अलग से देखेंगे, जो जैसे समुद्र तल से हम ऊपर जाते हैं तो टेम्परेचर डिक्रीज होता है, कम होता है। 165 मीटर जाते हैं तो वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर वो जो है कम हो जाता है। तो जैसे ये इक्वेटर से और पोल्स तक जब हम जाते हैं तो तापक्रम कम होता जाता है। इसी तरह का सिस्टम अगर हम फुट हिल से और पर्वत की चोटी की तरफ जाएंगे तो टेम्परेचर कम होता चला जाएगा और वहाँ पे भी क्लाइमेटिक जोन बनेंगे। तो उसने एच शब्द का प्रयोग किया यह हाईलैंड की वजह से जो आपका, तो ये आज का आपका यहीं पे।